दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि सेप्टिलिन टैबलेट क्या है और इसका उपयोग क्यों किया जाता है। साथ ही यह भी जानेंगे कि सेप्टिलिन टैबलेट के कौन कौन से फायदे और नुकसान होते हैं। इसके अलावा सेप्टिलिन टैबलेट से जुड़ी और भी कई महत्वपूर्ण जानकारियों को जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सेप्टिलिन टैबलेट क्या है? सेप्टिलिन टैबलेट एक प्रकार का आयुर्वेदिक दवा है जिसे हिमालय कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जो टैबलेट, सिरप और ड्रॉप के रूप में भी मिलता है, जिसका उपयोग खासकर श्वसन संबंधी समस्याएं जैसे गले खराश, गले में सूजन, बुखार, कमजोर इम्यूनिटी और टॉन्सिलाइटिस सहित कई अन्य समस्याओं में भी उपयोग किया जाता है। सेप्टिलिन टैबलेट कैसे काम करता है? सेप्टिलिन टैबलेट प्रतिरक्षा को बढ़ाता है। इसके अलावा सेप्टिलिन टैबलेट इम्यूनोमोडुलेटरी, एंटीऑक्सीडेंट, सूजनरोधी और एंटीमाइक्रोबियल गुण सामान्य स्वास्थ्य को बनाए रखता है, जो संक्रमण के लिए शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। सेप्टिलिन टैबलेट सफेद रक्त कोशिकाओं को सक्रिय कर फैगोसाइटोसिस को उत्तेजित करता है, जो संक्रमण का मुकाबला करता है और इस तरह से हमें स्वस्थ बनाए रखता है। और सेप्टिलिन टैबलेट श्वसन तंत्र के संक्रमण को ठीक करने में भी फायदेमंद होते हैं। सेप्टिलिन टैबलेट के मुख्य घटक: महारसनादि क्वाथ तीस मिलीग्राम, आमलकी आठ मिलीग्राम, मंजिष्ठा पंद्रह मिलीग्राम, यष्टि छह मिलीग्राम, गुडुची चौदह मिलीग्राम, गुगुलू अस्सी मिलीग्राम, पुष्कर तेरह मिलीग्राम, मंजिष्ठा आठ दशमलव नौ मिलीग्राम, गुडुची आठ दशमलव तीन मिलीग्राम, पुष्कर सात दशमलव सात मिलीग्राम, आमलकी चार दशमलव सात मिलीग्राम, यष्टिमधु तीन दशमलव पाँच मिलीग्राम, त्रिकटु तेरह मिलीग्राम इत्यादि। इन सभी चीजों के मिश्रण से सेप्टिलिन टैबलेट बनाया जाता है, जिससे यह हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। सेप्टिलिन टैबलेट के फायदे। सेप्टिलिन टैबलेट के कई सारे फायदे होते हैं, जैसे कि ऊपरी श्वसन तंत्र संक्रमण को ठीक करने में, बुखार को ठीक करने में, कमजोर इम्यूनिटी को ठीक करने में, टॉन्सिलाइटिस को ठीक करने में, गले के सूजन को ठीक करने में, ब्रोंकाइटिस को ठीक करने में सेप्टिलिन टैबलेट या सिरप का उपयोग करने की सलाह दी जाती है। और अधिक जानकारी जानने के लिए किसी अच्छे डॉक्टर से सलाह लें। सेप्टिलिन टैबलेट के नुकसान। यदि सेप्टिलिन टैबलेट का उपयोग डॉक्टर की सलाह के अनुसार किया जाए तो किसी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट या नुकसान नहीं होता है। फिर भी यदि आपको इसके सेवन से किसी तरह की समस्या होते हैं तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें और इलाज कराएं। सेप्टिलिन टैबलेट की खुराक। सेप्टिलिन टैबलेट की खुराक व्यक्ति की उम्र, लिंग और वजन के अनुसार तय की जाती है। साथ साथ यह भी देखा जाता है कि व्यक्ति को क्या बीमारी है और कितनी गंभीर बीमारी है, बीमारी की अभी शुरुआत हुई है या फिर इन्फेक्शन ज्यादा गंभीर हो गया है। इन सब चीजों को देखते हुए डॉक्टर रोगी को खुराक तय करते हैं। बच्चों के लिए छह महीने से लेकर पाँच वर्ष की आयु तक के बच्चों को सेप्टिलिन के ड्रॉप्स दिए जाते हैं और छह महीने से कम आयु के बच्चों को सेप्टिलिन टैबलेट नहीं दी जाती है। छह महीने से लेकर एक साल तक के बच्चे को दो एम एल या तीन एम एल दिए जाते हैं और धीरे धीरे दवाई के डोज को बढ़ाया भी जा सकता है। तीन एम एल के डोज को शून्य दशमलव पाँच एम एल तक बढ़ाया जा सकता है और चार से पाँच वर्ष की आयु तक के बच्चों को पाँच एम एल दिन में दो बार दिए जाते हैं। हाँ, और सेप्टिलिन टैबलेट की खुराक डॉक्टर के सलाह अनुसार ही दें। बड़े लोगों के लिए सेप्टिलिन टैबलेट को रोजाना दो गोलियां सुबह शाम खाने के लिए कहा जाता है। हाँ, और सेप्टिलिन टैबलेट की खुराक डॉक्टर के सलाह अनुसार ही लें। तो यह थी सेप्टिलिन टैबलेट के बारे में जानकारी। आशा करते हैं कि आप जो जानकारी जानना चाहते थे आपको वह जानकारी मिली होगी। और इसी तरह की जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।